स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with aman cool में। तो हम सेक्शन सी कंटिन्यू करेंगे। लिटरेचर का 40 मार्क्स का पूरा आपका ये सेक्शन सी है। सेक्शन ए और बी मैंने पार्ट वन में ही अपलोड कर दिए हैं। आपको इस एक्सट्रैक्ट्स को पढ़ना है और क्वेश्चन के आंसर करना है। पढ़ने के बाद इन क्वेश्चंस के आंसर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the baker in the old days were prosperous is evident from the fact वो प्रॉस्पर्स थे। इस ये फैक्ट किससे पता चलता है कि they had a plump physiques, यानी ये आपके पैराग्राफ में से आंसर है। The baker collected his bills, तो बेकर अपने बिल जो है वो एंड मंथ के एंड में कलेक्ट करता है। Next, baking was a profitable profession. जो बेकिंग है वो बहुत प्रॉफिटेबल प्रोफेशन है क्योंकि बेकर और उसकी फैमिली कभी भूखे नहीं मरते। तो baker and his family never starved. Next C option देखते हैं। Fourth question, the accounts were maintain. Account कहाँ मेंटेन होते थे? ग-, आ, जो दीवारों पे पेंसिल से, तो on a wall with pencils. Next है, a jackfruit fruit like appearance implies. एक जैक फ्रूट जो होता है ना वो एक प्लम बॉडी पर्सन होता है, ये कंपेयर करा गया है। बट यहाँ पे बोला गया है फैट, ऐसा मोटापा जो कि प्लम बॉडी ना हो, रैदर देन यानी फैट, फैट रैदर प्लम बॉडी, यानी रैदर ना, यानी इसके जैसा ना हो, तो ये तो गलत हो जाएगा। अगर हमारा सिर्फ प्लम बॉडी होता तो हमारा करेक्ट होता, तो इसमें आपका B option a healthy person आ जाएगा। अब इसकी का अथवा अगर आपको वो वाला करना था या ये वाला करना था, ये आप पे चूज था। वो is I in the above lines, तो मिस्टर हैरियट जो है वो आई हैं। नेक्स्ट है, उनकी एडवाइस क्या थी कि वो, आ, एक्सरसाइज भी कराएँ डॉग को, उन्होंने कहा था कि स्ट्रिक्ट डाइट भी दें और उसका डॉग का फूड ज़्यादा उसे ज़्यादा ना खिलाएं, उसे कट डाउन कर दें। तो ऑल ऑफ द अबव इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा, इसमें डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है question, what did Mrs Pumphrey do. तो मिसेस पम्फ्रे ने क्या किया, उसे, अ, मेड the, मतलब, अ, उनके कहने पर मिसेस पम्फ्रे ने उसे एक्सरसाइज करवाई थी, made the dog exercise. I try to sound, इसमें दे रखा है, अ, I try to sound severe suggest that the person was serious, यानी मैं, अ, ऐसे बिहेव कर रहा था कि मैं मतलब सीरियस हूँ। Mister Herriot was a veterinary surgeon, वो एक ट्रिकी के ओनर नहीं थे, ट्रिकी के ट्रेनर नहीं थे, उसके हस्बैंड नहीं थे, एक वेटरनरी सर्जन थे। नेक्स्ट है, इस स्टैंजा को पढ़ने पे आपको आंसर देना, ये इसमें भी चॉइस है, पहला ये वाला करना है या वो वाला करना है। तो को-, इस पोएम के कंपोजर कौन है? जॉन बेरी, जॉन बेरीमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉल पोएम दे रखी है, बॉल पोएम के जॉन बेरीमैन है। और बॉय जो है वो ग्रीविंग क्यों कर रहा है? क्योंकि उसने अपनी बॉल खो दी। The poet did not want to, poet जो है उसे प-, मतलब इंटरप्ट नहीं करना चाहते थे क्योंकि उसके थॉट्स चल रहे थे, ही थॉट्स, यानी उसके थॉट्स को, अ, बिगाड़ना नहीं चाहते थे। और डाइम, डाइम क्या होता है? एक स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी होता है। इस उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी?
आ, उसे बिना बॉल के खेलना था, उसे एक नई बॉल खरीदनी थी, उसे पैसे थोड़े खर्च करने थे, या फिर अपनी बिलोंगिंग्स को देखना था। तो उसे अपनी बिलोंगिंग्स को देखना था। तो ये आपके क्वेश्चंस के आंसर हो गए। अब अथवा में दे रखा है, या तो ये वाली पोएम करनी थी आपको, तो इसके भी आंसर कर लेते हैं। ही इज़ मतलब उस पोएम, ये पोएम में किसकी बात कर रहे हैं स्टैंजा में, तो वो टाइगर फॉरेस्ट में बात कर रहे हैं। लर्किंग और स्लाइडिंग क्या डिस्क्राइब करते हैं, रेज को डिस्क्राइब करते हैं। He should be lurking in the shadow, तो वो लर्किंग इन द शेडो यानी टू अटैक, वो जो है शेडो के पीछे छुपा हुआ है क्योंकि वो डियर को अटैक करना चाहता है जो कि वाटर होल के पास आएगा। अटैकिंग द डियर वो कम्स नियर द होल वाटर या water hole. He slides through long grass for a chance to kill plump deer, तो इसमें आपका डी ऑप्शन आ जाएगा। राइमिंग सेंटेंस क्या है या राइमिंग स्कीम क्या है इसकी, राइमिंग स्कीम है ए बी सी बी, तो इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, इनमें क्या क्या लिखना था मैं आपको बताती हूँ। Answer the following question four to forty to fifty words. तो मैं इसे आपको इंग्लिश में कन्वर्ट करके लिखना आना चाहिए, ये टेंथ क्लास है क्योंकि आना चाहिए, तो मैं इंग्लिश हिंदी में इसका बताऊँगी। What does fire and ice stand for the poem fire and ice? Fire and ice poem में फायर और आइस किस पर स्टैंड करते थे? What do you think would be enough to destroy the world? क्या उनसे वर्ल्ड हमारा ख़त्म हो सकता है? तो यस, तो हम लिख सकते हैं yes world world will be enough to destroy. जो ये दोनों थिंग्स हैं ये इनफ है हमारे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करने के लिए। फायर जो है वो हमारा डिज़ायर पे स्टैंड करती है, डिज़ायर, और आइस जो है वो हेटेड हेट्रेड पे स्टैंड करती है। डिज़ायर मतलब हमारी ग्रीडी, हमारा लालच, हमारी इच्छाएँ, हमारा जो अनवांटेड थिंग्स को मांगना। हेटेड मतलब जो लोगों के बीच में नफ़रत है, जलन है, जेलसी है, ये सब आपको लिखना था। और हमारी जो पोएट ने ये भी बताया है कि पोएट जो अर्थ है वो पहले फायर से, यानी उन्हें फायर को सपोर्ट करा है कि वो अर्थ का एंड जो फायर से होगा, बट उन्होंने कहा अगर अर्थ को सेकंड टाइम यानी दो बार अगर उसे ख़त्म होना होगा तो वो आइस से भी ख़त्म हो जाएगी, यानी हेटेड से भी ख़त्म हो जाएगी। एंड अगर आप क्या आप क्या सोचते हैं तो आप लिख सकते थे yes I am favour with fire, and यानी जो फायर है फायर से भी जो डिज़ायर्स होते हैं, फायर से डिज़ायर जो होते हैं वो हमारी वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन में क्या करना था आपको, young seagull found it difficult to fly for the first time, why was he afraid to fly? तो यंग सीगल था वो सबसे पहली टाइम में uh, उड़ने से डर लग रहा था क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा ऊंचाई लग रही थी, उसे लग रहा था उसके जो फिंग जो उसके पंख हैं यानी जो विग विंग्स हैं उसके वो कैपेबल नहीं है कि वो उड़ सके, उसे ऊंचाइयों से डर लग रहा था, उसे पानी में गिरने से डर लग रहा था। तो ये सारे उसके एफर्ट्स थे वो आपको एक्सप्लेन करने थे।
आपको क्वैकिंग इन इट्स बूट्स इस जो from the diary of Anne Frank है उसमें समझाना है। Why was the whole class quaking in its boots यानी लो जो अपने ही मतलब बूट्स में कैसे चली जाती वो आपको बताना था। तो ये चैप्टर के रिगार्डिंग आप उस स्टैंजा से बता सकते हैं। कोई कोई चार ही करने हैं। नेक्स्ट फोर्थ है what mood of the poet is reflected on the poem Dust of Snow तो कैसा मूड था उनका? बहुत सैड थे, उनका मूड ऑफ था और वो इनिशियली स्टार्टिंग में उनका मूड बहुत ऑफ था और जब वो हेमलॉक ट्री के नीचे से गए सडनली उन पर जो क्रो ने शक कर दिया डस्ट ऑफ स्नो तो उनका मूड चेंज हो गया। तो कौन कौन से इमेज थी जिनसे पोइट का जो था वो इफ़ेक्ट हुआ? तो वो हेमलॉक ट्री था क्रो था और डस्ट ऑफ स्नो इन तीन चीज़ों से उनका जो मूड था वो टोटली चेंज हो गया और उन्होंने जो अपना दिन जो ख़राब कर रहे थे स्टार्टिंग में मूड में, वो उन्होंने अपना बचा लिया। नेक्स्ट है post office employees are a bunch of crooks what made Lencho call them a bunch of crooks तो जो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ है ना, वो बंच ऑफ क्रूक्स हैं। ये किसने कहा था? लेंचो ने कहा था। अब लेंचो ने ऐसा क्यों कहा कि वो बंच ऑफ क्रूक है? उन्होंने तो हेल्प करी थी। तो लेंचो को ये नहीं पता था कि उन्होंने हेल्प करी है। लेंचो को बहुत ज़्यादा फेथ था अपने गॉड पे। उसे पता था कि गॉड मुझे पैसे दे देंगे, तभी तो वो लेने भी आ गया था ना लेटर। तो आप ये लिखते कि लेंचो को बहुत ज़्यादा फेथ था। एंड जब उसने देखा कि एनवलप में सेवेंटी पैसों ही हैं, थर्टी पैसों नहीं है, तो उसे लगा, उसे फिर गुस्सा आने लगा क्योंकि उसे पता है कि भगवान ना कभी मिस्टेक नहीं कर सकते और भगवान मुझे मना भी नहीं कर सकते कि मैं सौ, मैं तुम्हें हंड्रेड पैसों नहीं दूंगा, मैं तो तुम्हें सेवेंटी दूंगा, ऐसा तो नहीं कर सकते। तो उसे भगवान पे इतना फेथ था कि वो भगवान कभी मिस्टेक, कभी गलती नहीं करेंगे, उन्होंने सौ की जगह सत्तर नहीं भेजेंगे। तो ये ज़रूर किसने का हाथ है, ये पोस्ट ऑफिसर्स, पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ का हाथ है, उन्होंने ज़रूर मेरे पैसे चुरा लिए होंगे। तो उन्होंने आ, उस जो लेंचो उसने दोबारा लेटर लिखा और उसमें उसने लिखा कि आप मुझे पैसे बाकी के बचे पैसे भिजवा दीजिए एंड आप मुझे उससे मत भिजवाइएगा, यानी आप लेटर के थ्रू या पोस्ट के थ्रू मत भिजवाइएगा, आप मुझे अल क्योंकि ये जो यहाँ पे जो पोस्ट मास्टर या पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ हैं वो बंच ऑफ क्रुक्स, यानी वो बहुत सारे लालची हैं, उन्होंने मेरे पैसे चुरा लिए, तो उन्होंने इसलिए कहा था। नेक्स्ट है answer the following question in forty to fifty words. तो चालीस से पचास वर्ड्स में आपको आंसर करना है कि नहीं दो का। The expected call within, यानी जो एक्सपेक्टेड जो उन्होंने मिस्टर हैरियट ने एक्सपेक्ट करा था कॉल आएगी उनको और वो आई, वो call the doctor in the story. तो डॉक्टर को किसने कॉल करा था? मिसेस पम्फ्रे ने करा था ट्रम्प ऑफ सर्जरी चैप्टर से। और क्यों करा था? क्योंकि उनके डॉग की जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गया था, वो हिल नहीं रहा था अपनी जगह से, वो अपनी फेवरेट चीज़ें भी नहीं खा रहा था, इसलिए उन्होंने कॉल किया था। और ये कॉल एक्सपेक्टेड थी क्योंकि जो एक हफ्ते पहले वो मिले थे उनसे, तो वो हालत देख रहे थे उस डॉग की, उस डॉग की हालत बहुत ख़राब हो रखी थी, वो एकदम बलून की तरह फूल रखा था और वो बहुत थका हुआ था, हाफ रहा था, ये सब आपको लिखना था। तो वो एक्सपेक्टेड कॉल था उनके लिए कि हाँ कॉल तो अब ज़रूर आएगी, एक दो हफ्ते बाद आएगी, वो बीमार पड़ ही जाएगा, ऐसी ऐसी हालत रही तो।
मिडनाइट विजिटर स्टोरी में फॉलर ऑजिबल से क्यों मिलना? ऑजिबल से वो इसलिए मिलना चाहता था क्योंकि फॉलर एक राइटर है और वो उनके बारे में कुछ लिखना चाहता है। और ऑजिबल क्या है, एक डिटेक्टिव हैं, तो वो उनके बारे में, उनकी लाइफ के बारे में कुछ स्पेशल एज अ असिस्टेंट उनके लिए लिखना चाहता था। ऑजबल की एक्सपेक्टेशन पूरी हुई तो, तो स्टार्टिंग में नहीं हुई, और क्यों हुई और क्यों नहीं हुई? तो स्टार्टिंग में ऑजबल क्योंकि जैसा जो फॉलर ने सोचा था ना कि डिटेक्टिव कैसे कैसे होते हैं, तो फॉलर ने उनसे बिल्कुल, जो ऑजबल थे वो बिल्कुल उनसे उल्टे थे। ऑजबल मोटे थे और वो अपना टाइम भी वेस्ट कर रहे थे नीचे मॉल, वो अपने होटल के रिसेप्शन पे अपना टाइम भी वेस्ट कर रहे थे। तो पहले तो उसकी एक्सपेक्टे जो एक्सपेक्टेशन थी वो टूट गई, आ, उसकी मीट नहीं हुई एक्सपेक्टेशन। बट लास्ट में क्या हुआ, जब उन्होंने मैक्स को आ, अच्छा सा चकमा चखाया और मतलब उसे आ, उसे बैल्कनी से गिरा दिया, मतलब उसके एक ट्रिक से, तो वो समझ गया कि ये बहुत ज़्यादा क्लेवर हैं, बहुत ज़्यादा चालाक हैं। तो इसमें आपका ये आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है Horace Danby was a typical thief, describe now how he plan, now नहीं है ये हाउ है, how he plan his work. तो हॉरेस डैनबी एक टिपिकल थीफ थे क्योंकि वो अलग टाइप के थीफ थे, वो बुक स्टोल करते यानी वो बुक्स को चुराते थे और वो भी साल में एक बार चुराते थे। उनकी एक फैक्ट्री थी अपने लॉकर की, बट वो बुक्स, वो भी रेयर और एक्सपेंसिव बुक्स चुराते थे पढ़ने के लिए, और कभी वो किसी काम के लिए चोरी नहीं करते थे। पढ़ने के लिए वो पढ़ने वाली बुक को ख़रीदने के लिए वो चोरी करते थे और साल में एक बार ही करते थे, और इतना मतलब बहुत ज़्यादा आलीशान घर में करते थे कि जहाँ से चोरी होने पे भी पता ना चले। और वो प्लान कैसे करते थे, वो उन्होंने जिस घर पे प्लान करा था उससे दो हफ्ते तक पहले उसे ऑब्ज़र्व किया, डॉग का नाम जाना और कब कौन आता है, कब कितने बजे निकलता है, कितने लोग हैं घर में, वो सब उसकी जानकारी रखता है। अब इनके हैं क्वेश्चन जो कि आपको छः मार्क्स के क्वेश्चन है। नेल्सन मंडेला इनाग्रेशन स्पीच में दो टर्म्स बताते हैं, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर और एक सो ग्लोरियस ह्यूमन अचीवमेंट। आपको इससे क्या मतलब समझते हैं? तो वो अपनी स्पीच में, यानी आप इसे थोड़ा छः नंबर का ना थोड़ा बढ़ा के लिखेंगे। नेल्सन मंडेला ब्लैक प्रेसिडेंट है इंडिया की, इंडिया की नहीं सॉरी साउथ अफ्रीका की, साउथ अफ्रीका की ब्लैक प्रेसिडेंट है। उन्होंने बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशन सहा है, थर्टीन ईयर्स तक वो प्रिजन में रही यानी जेल में रही। और जब वो स्पीच देने गई थी इनाग्रेशन सेरेमनी एम्फी थिएटर में, तो उन्होंने एक वर्ड बोला एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर। किसे बोला था उन्होंने? अपार्थाइड सिस्टम को डिस्क्राइब करा था। अपार्थाइड सिस्टम वो सिस्टम है जो कि रेसिज्म के बेसिस पे सिस्टम होता है। इसमें कलर के बेसिस पे भेदभाव होते थे। वाइट पीपल ब्रूशली, ब्रूशली यानी बहुत बे बेबदतर तरीके से वाइट पीपल्स को मारते थे। तो ये था हमारा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर। इसमें कोई भी उनका कंट्री साथ नहीं दे रहा था क्योंकि अपार्थाइड सिस्टम किसी को भी अच्छा नहीं लगा था किसी भी कंट्री का, और कोई कंट्री उनकी हेल्प भी नहीं कर रही थी इस से निकलने के लिए। और जो ग्लोरियस ह्यूमन अचीवमेंट है, इस अपार्थाइड सिस्टम से ही वो बाहर कैसे निकले, यही ग्लोरियस ह्यूमन अचीवमेंट है। और उन्हें कैसे हेल्प मिली और उन्होंने कितने ज़्यादा फ्रीडम स्ट्रगल्स करे।
और ये उनका अचीवमेंट था, तो ये आपको लिखना था। और उनका अचीवमेंट जो एक, एक सोल्जर उन्हें पहले कभी, आम, एक सोल्जर उन्हें पहले जो जेल में अरेस्ट करके ले जाता था वो उन्हें आज सलाम कर रहा है, तो वो इनका ग्लोरियस ह्यूमन अचीवमेंट है। नेक्स्ट है, इसी का और पार्ट है, यानी या तो वो वाला करो या तो ये वाला करो। I wish I had the faith of the man, यानी ये कौन कहता है, ये पोस्ट मास्टर कहते हैं कि काश मेरे पास भी ऐसा फेथ होता जैसे इस मैन के पास है। आपको लेंचो का कैरेक्टर बताना है, इसमें, क्योंकि लेंचो का कैरेक्टर ये है कि लेंचो का इतना ज़्यादा फेथ था कि वो गॉड को लेटर लिख देता है। गॉड को लेटर कभी बिलीव कर सकता है कोई गॉड को? आपने आज तक गॉड को लेटर लिखा है? तो आप ऐसा ऐसा डिस्क्राइब कर सकते हैं कि इस लाइन से हमें पता चलता है कि पोस्ट मास्टर भी, पोस्ट मास्टर भी, बिलीव नहीं करते कि किसी ने लेटर गॉड को लिखा और एड्रेस गॉड को लिखा है, हर चीज़ छापी है और इतना ज़्यादा फेथ है और वो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम में था, था कि उसकी और कोई चांस भी नहीं था, तो उसने गॉड को लेटर लिखा। तो ये आपका आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स में आपको बताना है। आ, ये दूसरी बुक के क्वेश्चन है फुटप्रिंट विदाउट फीट से। जो चैप्टर थीफ स्टोरी है वो उसमें Hari Singh journey from a thief to honest man who value friendship and other human values, यानी हरी सिंह की जर्नी बतानी है आपको फ्रेंडशिप से लेके ह्यूमन, मतलब उसके वो एक चोर से बन के, एक चोर से लेके एक ऑनेस्ट मैन कैसे बना, उसे फ्रेंडशिप की वैल्यू कैसे पता चली, उसकी ह्यूमन वैल्यूज़ कैसे पता चली। आप क्या आपको लगता है कि अनिल जो है वो सेल्फलेस फ्रेंडशिप उसके साथ बनाता था हरी के साथ, redeem himself. Give reason in support of your answer highlighting the values possessed by Anil which touch Hari Singh heart. तो आपको वैल्यूज़ को बताना है जो कि अनिल की वैल्यूज़ हरी सिंह के दिल को छू गई, made him return to Anil, और उसने अनिल के पैसे वापस कर दिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना था, जो अनिल था वो सेल्फलेस फ्रेंडशिप निभा रहा था हरी के साथ, क्योंकि आ, वो उस पर विश्वास करता था, वो उस पर ब्लाइंडली ट्रस्ट करता था, वो उसको कीज़ दे देता था चाबी की, एंड वो उसको खाना बनाना खाना बनाना सिखाता था, वो उसे सेंटेंस फॉर्मेशन इंग्लिश सिखाता था, पढ़ाई करना सिखाता था, वैल्यू बताता था। एंड uh, uh, हरी को कैसे सपोर्ट में हरी को टच करा कि उसने इतने सारा खुला कर रखा है, और फिर हरी को बुरा लगता है जब वो पैसे चुरा के कि वो अब वो ना इंग्लिश सीख पाएगा ना उसे फ्रेंडशिप, अब वो उसका ट्रस्ट भी खो देगा। बट एट द एंड उसे हरी को अनिल को पता होता है कि उसने पैसे चुराने की कोशिश करी, बट वो तब भी उसका साथ देता है। वो हनी जो हरी है उसे बहुत ज़्यादा टच करता है। और पार्ट है इसका, a story in the story a question of trust, Horace Danby was befooled by the lady in red, how did she deceive him. यानी जो हॉरेस डैनबी है वो बुद्धू बन गया किससे, लेडी से, क्योंकि उस, उसी ने उससे मतलब वो भी चोर थी वो भी चोर था, बट उसने अच्छे से चालाकी से कि मैं मालकिन हूँ ऐसे करके उसे डिसीव करा, यानी उसे मतलब उसकी जगह चोरी कर ली, तो उसे बेवकूफ़ बना दिया एज अ हम कहें तो।
तो उन्होंने कैसे किया, उन्होंने कहा कि मैं इस घर की मालकिन हूँ और मैं से मैं भूल गई हूँ उस तिजोरी का नंबर और मेरे मेरे जो हस्बैंड है वो अभी पार्टी में है और वो आ रहे हैं। तो ये ऐसे ऐसे उन्होंने बोला है एंड वो क्वेश्चन मतलब उसका बुद्धू काट दिया उन्होंने वहाँ पे। और जो हॉरेस डैनबी था वो भी पता नहीं, वो भी डर गया था क्योंकि वो कह रही थी पुलिस को बुला दूँगी मैं, तुम यहाँ से जा नहीं सकते, तुम आगे घर में भी चोरी करोगे। तो ये ऐसा बोल के हॉरेस डैनबी भी डर गया एंड उसने उसकी हेल्प कर दी और अपने ग्लव्स भी उतार दिए और एट द एंड वो फंस गया। तो यहाँ पे आपको यही लिखना था। तो ये जो आपका आज पेपर है कंप्लीट हो गया है। पेपर कैसा गया मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। पार्ट वन पार्ट टू दोनों देख लीजिए जिससे आप अपने आंसर कंफर्म कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching, bye bye guys.